देख सकते हैं अभी हम पूरा एकदम पहाड़ियों के बीच में आ चुके हैं पूरा जंगल जाड़ी है हर तरफ यह चेक मारो गाइज बुलेट टाटक गया पूरा फस गया है यह बैस लेटी का इसका यह जो प्लास्टिक है ना यह काम में आ जाएगा सो फाइल लेग गाई कैसा उत्तराओ है यहाँ पे इन पहाड़ों में चलने का बात है लेगे गाईज अभी सिकेंड राउंड के लिए निकल देखते हैं क्या होता है कि भाई सहब है चेक मारो गाइज अभी हमने इनिश्टा यहाँ फिट कर दिया आगे यहाँ पे थोड़ा रिक्सी है डेंजर है बहुत ज्यादा यहाँ पे यहाँ पे आराम से उतारना पड़ेगा वापस से अपने को चेक कर सकते हूं भाई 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 बच गया चेक मारो गाइज बहुत रिक्स है भाई सहब अराम से अराम से अराम से बहुत बढ़िया तो यहां से हम नीचे उतरते गाइज क्या बोलते हैं यह चेक मारो भाईस का रिएक्षान गाइज अब यहां से हम उतरने वाले बहुत बैंकर यह चेक मारो गाईस ओ भाई भाई कितना रिक्सी है गाईस ओ भाई ओ भाई अधर तो जंगल जाड़ी और होई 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 पत्तर पत्तर ओ भाई अभी तो गिरावता देख रहे हो कितना बड़े-बड़े काटे हैं कि बैंकर वाले काटे लग रखे गाइस बस टायर पंचर ना होने तो दिक्कत हो जाएगा जाएगा तो भाइस सहब कि बहुत बड़े-बड़े पत्थर है गाइस शेक आउट कि फाइनली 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 एकदम नीचे आ चुके हैं अभी यहां से भी नीचे और जाना है अब चेक मारों गाइस वह भाई अभी तो गिरा होता है को इस पत्थर आ जा रहे ना बड़े-बड़े इसके वज़े से भी बाइब सबसे बेश्ट होता है गाई आफ रोडिंग के लिए तो बहुरा इदर तो गया निकल जाएगा प्याइब चेक मारों गाईस बिलेट अठक गया पूरा फस गया है पूरा इंजनी टाश हो गया नीचे उदर से ले लिए उदर से ले लिए आगे से ले लिए उपर चलेंगे उपर चलेंगे उपर तो गाई अब बुले टटक गया देख सकते हैं कोई चांस नहीं है पूरा इंजन टच हो गया नीचे साइलेंस और रोलेंसर सब हो गया तो भी इसको निकालता हूँ देख सकते हैं कोई चांस नहीं भाई सब बुलेट इस दपावर भूल गाईज उपर चलना है ति और यह अराम से यह गिर जाएका अराम से उसलिप मार रहा है अराम से ले ओं भाई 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 इतने गर्मी हो रहा है पहाड़ी ओं में समझ सकते हैं कितना गर्मी होता है अभी चेक मारो गई अभी लगा लगा बहुत भैंकर लगा चेक कर सकते हैं अभी हम उतना दूर उपर आए थे अभी आ चुके इधर अभी वापस से हम जाने वाले उस पहाड़ी के उपर देखते ट्राई करते जा पाते की नहीं यहां से तो कोई चांसी नहीं है देख सकते हैं अभी हम पूरा एकदम पहाड़ियों के बीच में आ चुके हैं पूरा जंगल जाड़ी है हर तरफ और वो सामने कृष्णा खड़ा है देख रहा है अपने कोई टाइगर यहां पर लगा है नीचे छोटा सा मंदिर है कि यहां पर कुछ तो बना है क्या पता अभी देख सकते हालत एक दम खराब हो चुका है तो फाइनली गाई जब हमने डिसाइड किया कि यहां से उतरेंगे नीचे पूरा तो इधर क्या है आगे कुछ आइडिया नहीं अपने को तो बस हैसे ही जा रहे हूँ हूँ भाई हूँ प्री काटे काटे सिट मैं अपने इंजन में बहुत भाइंकर लग रहा है कि अगरे चेक आउट गाई चेक आउट अगरे तो भी यहां पर लगाते इसको थोड़ा अगरे लोल शूट कर लेते हैं तो गाइस एक मार हूँ आरसी कैसे लेके जा रहा है डगरा के विदावट चालू करके बोल रहा है टूट जाएगा फूट जाएगा क्या मोटो व्लोगर वनेगा गाईस जबरदस्ती अपने से उधर साय हमने उसको बुलाया भी नहीं क्रेश हो गया था थोड़ी देर पहले अपना कैमरा चालू नहीं था तो पूरा डर गया है तो अभी धक्का मार के वहां पर लेके जा रहा है तो अभी हम भी निकलेंगे गाईस भीकोज लगा है भूक अब शेक आउड गाईस अब अब अरे इसका स्पिरिंग निकल गया है तो तो गाई जिसका स्पिरिंग कहीं गिर गया है पता नहीं कहां गिरा है वो देखना बड़ेगा यहां पे तो नहीं है कहीं रास्ते में गिरा भीकोज लग गया था न जोर से तो देखते हो नहीं लगवाना पड़ेगा अभी रस्ती भी नहीं बाढ़ने के लिए मेरे बास कि में बाद्धू उसको भी कोछ हर जंगल लगेगा वो यहां पर कहां रस्ती मिलेगा गाई जंगल में अच्छा उसका वो निकाल लेते बैसले दीका इसका यह जो प्लास्टिक है यह काम में आ जाएगा इससे बाढ़ने के लिए तो एक आर्सी वहां पर पहुंच गया एक आर्सी वहां पर है कि यह काम में आ जाएगा देख सकते तो इसके लिए पहले हमको लगाना पड़ेगा डबल इस्टेंड पर लोगाई इसका इस्प्रिंग लगा होता है न जो वह निकल गया है जिट मैन तब इसको कहां बादे कुछ समझवे भी नहीं आ रहा है जोगार से इसको तो अटका तो दिया है बट यह अभी कब कहां तूट जाए कुछ आइडिया नहीं तब इसमें नया जाएंगे इस पिरिंग लगाएंगे बिकुट आभी रोट पे निकलते इसको रसी से बानते अभी डबल स्टेंट पर लगा रखा था मैं तो अभी डबल स्टेंट से उतारता हूं तो यह चेक मारो गाईज कितना टेंजर है बहुत खतरना के यहां तो शेक आउट गईज इनी पतरों में कहीं लग के अपना निकल गया है उसका स्प्रिंग बहुत खतरनाक आज का चेक आउट गाईज ओ भाई गड़े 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 तो यहां पर देख सकते गाईज गाया और भैस के लिए पानी है पीने के लिए तो अभी यहां से निकलते हैं साथ में अरे उसका इस्टेंड का इस पिरिंग कहीं गिर गया था